अस्सलाम दोस्तों, मैं करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज वीडियो में आपको बताऊंगा आप किस तरह अपने एंड्रॉयड मोबाइल पे जो कि फालतू के एड्स आते रहते हैं, जब आप एप्लीकेशन ओपन करते हैं तब भी ऐड आते हैं, ऊपर नोटिफिकेशन में आपको ऐड दिखाई देते हैं, आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करके बंद भी कर देते हैं लेकिन फिर भी आपकी होम स्क्रीन पर ऐड आते रहते हैं और आपके नोटिफिकेशन में भी ऐड आते रहते हैं। इसमें आपकी दो रीजंस हो सकती है। नंबर वन, आपके मोबाइल में जो एप्लीकेशन है उसमें आपको तीन सेटिंग्स आपको बताऊंगा। तीन सेटिंग्स में से जो भी सेटिंग आपके मोबाइल में अप्लाई होती है वो आप करके देख सकते हैं। दूसरे नंबर पर जो है वो है वायरस की वजह से आपके मोबाइल में एड्स आ रहे हैं। अगर ये तीन सेटिंग्स से आपका मोबाइल ठीक नहीं होता, ऐड आने बंद नहीं होते, तो आपको अपने मोबाइल को रीसेट करना पड़ेगा, जिसका मतलब है आपके मोबाइल में वायरस आ चुका है। तो तीन सेटिंग जो है आपने गौर से देखनी है, अप्लाई करनी है। अप्लाई करने के बाद आप क्या जो मोबाइल में ऐड आते हैं, आपने एप्लीकेशन को बंद भी कर दिया लेकिन फिर भी स्क्रीन पर ऐड दिखाई देते हैं, तो वो आपको मैं आज की वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले मैं अपने जो है मोबाइल की स्क्रीन ओपन कर लेता हूं। तो यहाँ पे तो एक साइड पे मेरे जो है मोबाइल की स्क्रीन भी आपको नज़र आ रही होगी। तो सबसे पहले आपको पता होगा, जैसे ही आप मोबाइल में एप्लीकेशन ओपन करते हैं या क्लोज़ करते हैं तो उसके बाद ऐड आना शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको सबसे पहली जो सेटिंग है वो ये बताऊंगा, आपने सबसे पहले बैकग्राउंड एप्लीकेशन को क्लियर करना है। तो ये देखने के लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करना है अगर आपका अवेलेबल है, नहीं तो उसे इनेबल करके आपने क्या करना है, बैकग्राउंड सर्च करेंगे सेटिंग्स में जाकर। जैसे कि आप बैकग्राउंड सर्च करेंगे तो वहाँ पे तीन चार ऑप्शन आपको नज़र आ जाए, या तीन चार ऑप्शन आपको नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे बैकग्राउंड चेक का ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पे आपने क्लिक करना है। अगर आपके पास एंड्रॉयड 10, 11 है या फिर कोई भी वर्जन है तो वहाँ पे आपको इजीली ये मिल जाएगा। अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो वहाँ पे ये मुश्किल है। तो यहाँ पे बैकग्राउंड चेक करेंगे तो यहाँ पे मेरे पास कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में नहीं चल रही है, तो ये जो है इफेक्टिव नहीं है। यहाँ पे कई बार जो है आपकी एप्लीकेशन चल रही होती है लेकिन यहाँ पे नो एप्लीकेशन दिखा रहा होता है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन है डोंट कीप एक्टिविटीज़, ये जो है बेसिक सेटिंग्स है जो कि आपके मोबाइल में बंद होती है, जिसकी वजह से अगर आप एप्लीकेशन को बंद भी कर देते हैं तो वो बैकग्राउंड में चलती रहती है, जिसकी वजह से ऐड आपको देखने को मिलते हैं। जब आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पे परमिशन होती है बैकग्राउंड में चलने की, तो वो आपको लो नहीं करते, वो बाय डिफ़ॉल्ट ही लो हो जाती है। तो वो आपने यहाँ पे क्या करना है, डोंट कीप एक्टिविटी, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ये वाला, इसे आप इनेबल करेंगे। इसका फ़ायदा ये होगा, जैसे ही आप एप्लीकेशन को बैक करेंगे या बंद कर देंगे तो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में उसकी कोई भी एक्टिविटी नहीं चलेगी, वो बिल्कुल बंद हो जाएगी। जैसे ही आप एप्लीकेशन से बाहर आएंगे या फिर उसे मिनिमाइज़ कर देंगे या फिर बैकग्राउंड में कर देंगे, वो बंद हो जाएगी, उसकी कोई भी एक्टिविटी नहीं चलेगी।
उसके बाद नीचे जो आता है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट का ऑप्शन, ये स्टैंडर्ड ही आपने रहने देना है, इसका कोई भी उसके साथ ताल्लुक नहीं है। जब आपने इसे इनेबल करना है तो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट को आपने नहीं छेड़ना। अगर आप चाहते हैं कि डोंट कीप एक्टिविटी को आप ऑफ करना चाहते हैं तो आपने बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट को नो बैकग्राउंड प्रोसेसेस पे कर देना है। इसका मतलब है कि आप जैसे ही बैकग्राउंड या मोबाइल को बंद करके रखते हैं, आपके बैकग्राउंड में कोई भी फालतू प्रोसेस नहीं चलेगा। जो सिस्टम की एप्लीकेशन है जिन्हें ज़रूरत है बैकग्राउंड की वही चलेगी, उसके अलावा कोई भी फालतू एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में नहीं चलेगी। तो इसका ये मतलब है। अगर आपने इसे इनेबल करना है तो ऊपर वाले को जो आप डिसेबल कर दें। अगर आप दोनों इनेबल रखना चाहते हैं तो इसमें कोई भी जो है वो मसला नहीं है, आप दोनों को इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं स्टैंडर्ड कर देता हूँ और आप इसे इनेबल कर ले। इसके बाद जो अगली सेटिंग है उसे हम नोटिफिकेशन बार के ज़रिए हल करेंगे। जब आप नोटिफिकेशन को ओपन करते हैं तो नोटिफिकेशन बार में भी आपको एड्स देखने को मिलती है, न्यूज़ आपको देखने को मिलती है, वो आपने किस तरह सोल्व करना है। तो यहाँ पे मेरे पास ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपके पास यहाँ पे नहीं आ रहा, आप यहाँ पे सर्च करके उसे फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे क्लिक करता हूँ, आगे सारी एप्लीकेशन <clears throat> यहाँ पे मेरे पास एप्लीकेशन आज यहाँ पे मेरे पास एप्लीकेशन शो हो चुकी है, रिसेंटली ओपनड ऐप। तो यहाँ पे मेरे पास नीचे आ रहा है सी आल 81 ऐप्स मेरे पास अवेलेबल है। तो मैंने इसे जो एप्लीकेशन मुझे ज़रूरत है नोटिफिकेशन की वो मैंने इनेबल की है, बाकी मैंने सारी डिसेबल कर दी है। और यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन आपको नीचे मिल जाएगा, बिल्कुल इसके नीचे। यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने see all from last seven days यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। तो आपके सात दिन में जितनी भी एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन इस्तेमाल कर रही होगी नोटिफिकेशन, तो वो यहाँ पे शो हो जाएगी। तो आपने देखना है आपको कौन सी आपकी नोटिफिकेशन नहीं चाहिए, आपने यहाँ पे इसे ऑफ कर देना है। जो आपको चाहिए वो इनेबल ही रहने दे। मैं यहाँ पे इसे ऑफ कर देता हूँ, ये ऑफ कर दी। उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट ऊपर नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, शो सिस्टम की जो एप्लीकेशन है वो भी आपको नज़र आ जाएंगी। बाज़ औक़ात ये होता है कि आपके पास जो है प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन होती है, वहाँ पे मसला ये आता है आप उसे अनइंस्टॉल नहीं कर सकते या फिर वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन ऑफ करने का ऑप्शन नहीं मिलता। सिस्टम की जो प्री इंस्टॉल ऐप्स आती है आपने मोबाइल में, अगर आपने चाइना का मोबाइल या सस्ता मोबाइल बाय किया है तो वहाँ पे आपको पता होगा प्री इंस्टॉल, जैसा कि मेरे मोबाइल में भी प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन थी। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है वो एप्लीकेशन आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते, ना उन, उनकी जो नोटिफिकेशन है उसे आप ऑफ कर सकते हैं, ये भी मसला होता है। अब इसके लिए आपने क्या करना है, आपने क्या करना है, यहाँ पे आपकी ये वाली, मैं फॉर एग्जांपल ये वाली आपके पास एप्लीकेशन है, सिस्टम एप्लीकेशन, जो कि प्री इंस्टॉल्ड आपके मोबाइल के साथ आई है। अब यहाँ पे इसकी ना तो नोटिफिकेशन बंद हो रही है और ना ही इसे मैं अनइंस्टॉल कर सकता हूँ। आपने क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐप इन्फो पे आपने चले जाना है। ऐप इन्फो पे जाने के बाद आपने स्टोरेज एंड कैशे पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लियर स्टोरेज आपने कर देना है, जिसका क्या फ़ायदा होगा, एप्लीकेशन बिल्कुल बंद हो जाएगी। जब आप उसे ओपन करेंगे तो वो स्टार्टिंग से ओपन होगी। इससे क्या होगा, उसकी नोटिफिकेशन शो नहीं होगी। तो यहाँ पे ये थी सेटिंग्स। अगर आपको कोई भी इसमें मसला आ रहा हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपके मोबाइल पर वर्किंग कर रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, नीचे कमेंट कीजिएगा और HiTechUmair यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली वीडियो में फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।